मीलोखेडी विधायक भगवान दाउस कबीर पंथी ने शुक्रवार को गाव राजगर में गाव वास्यों की समस्याओं को सुना इस मौके पर गाव में जनसभा का आयोजन किया गया जहां पहुशने पर विधायक कबीर पंथी जी का जोरदार स्वागत किया गया विधायक कबीर पंथी जी को गाव की मुख्य सड़क से कारेकरम स्थल तक ढोल बजा कर ले जाया गया गुर्द्वारा प्रबंदक समीती से सरदार दर्शन सिंग और कारेकरम की आयोजक निर्मर सिंग में पगड़ी और तलवार भेच कर विधायक कश्वागत किया इसके साथ ही गाव वासियों ने गाव में सामुदायक केंद्र की मांग रखी इस मौके पर विधायक कबीर पंथी ने जन सभा को संभोड़ित करते हुए कहा कि सरकार द्वारा हर गाव को ग्रांट राशी विकास के लिए दी जा रही है गाव राजगर में जल से जल सामुदायक केंद्र का निर्मान का रह करवाया जाएगा इसके लिए विधायक ने 31 लाट रुपए की ग्रांट राशी की गोशना की विधायक ने कहा कि सरकार द्वारा हर गाव में विकास करवाया जा रहा है हाल ही में उनके द्वारा अलगलग माध्यम से 10 करोड रूपए की ग्रांट राशी पंचायतों को वित्रित की गई है जिसमें राजगर्ड गाव के लिए भी ग्रांट राशी दी गई है गाव में पहुँशने पर विधायक ने गुर्द्वारा माथा भी तेका यह हमारा अपना गाव है राजगर्ड और बहुत आशिरवाद इस गाव से हमें मिलता रहा है आज हमारे सातिया सीख समुधाय के उन्होंने आज गाव में एक प्रोग्राम रखा था एक जनसभा का आयोजन हुआ था और आज गाव में सभी हम सभी पार्टी के अपने मंडल देख साइथ सभी कारे करते हैं यह पोंचे और गाव का अबारिया है और धन्यवाद करते हैं कि इन्होंने आज एक जोरदार्स वाकत में हम सभी कारे करतों का किया और गाव की कुछ समच्चा है थी गाउं के लिए एक 22 लाख रुपे हमने आएक सड़क की मांग थी, वो सड़क की मांग के वो पैसे संचन हो चुके हैं, जल्दी वो सड़क के लिए वो पैसे आने वाले हैं, और आज एक इनकी एक समुधाई के अंदर हमारे होना चाहिए, क्योंकि सुख दुख में यहां बह पूरी कराने का हमने वादा किया और जल्दी से जल्दी हम यह मांग इनकी पूरी करें। उन्होंने जो 31 लाग की ग्राट हमारे यहां भवन के लिए निर्मान के लिए दी है, उसके लिए गाउं राजगर्ड की संगत बहुत करजदार है और बहुत धन्यवाद करते हैं, आने वाले इलेक्शन में हम उनका यह करज़ बहुत अच्छी तरह से उतारेंगे जिए।